श्री शिवाई नमस्तव्यम दर्शकों श्राद पक्ष के शुक्ल पक्ष की अश्टिमी तिथी को महालक्षमी का विशेश आसिरवात प्राप्त करने के लिए आपको एक छोटा सा उपाय करना है क्योंकि श्राद पक्ष में जो अश्टिमी पढ़ती है उसमें मातारानी गज पर यानि हाथी पर विराजमान होकर प्रकट होती है और उस दिन आप मातालक्षमी की विशेश क्रपा पाने के लिए एक छोटा सा उपाय करेंगे तो आपके घर्म धन धाने से भर जाएंगे यदि आपको धन संपदा की कमी है या फिर आप मातालक्षमी की क्रपा पाना चाहते हैं तो छोटा सा एक उपाय करना है आपको यह उपाय करने के लिए हाथी का इस्तमाल करना है जी हाँ दोस्तों गज लक्षमी यानि हाथी पूजन महालक्षमी की पूजा करनी है आपको इस दिन मिट्टी का हाथी लेकर आना है मिट्टी के हाथी मिलते हैं जिस पर माता लक्षमी विराजमान रहती है ऐसा कई जगा पूझा की जाती है इस तरीके के आप सोने चांदे या फिर पीतल तांबे के भी बनवा सकते हैं हाथी और इनकी पूझा करें आप कमल गट्टे जरूर अर्पित करें कमल गट्टे माता लक्ष्मी को अतिप्रिय होते हैं और कमल के फूल भी जरूर अर्पित करें ऐसा करने से आपका घर धन धाने से भर जाएगा विधी पूर्वक पूजा करें पूजा का वीडियो हमारे चैनल पर community टेप पर डला हुआ है, उस वीडियो को देखिएगा, सम्पून पूजा विदी भी हमने बताई है, 5-6 मिनिट का वीडियो डाला हुआ है, वो पूरा देखिएगा, उसकी पूजा सामगरी भी डाले हुई, क्या क्या लगती है, उसे दे पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक श्रेयर कीजिएगा, श्री श्री नमस्तुर।